Very good evening to all of you. मैं हूं विजय और आप देख रहे हैं बैंको कैरियर एकेडमी के यूट्यूब चैनल को। आज अपन महत्वपूर्ण आज के करंट अफेयर देखेंगे। इसके अतिरिक्त जो है वो पूरे वीक के अपन जो है वो महत्वपूर्ण जो है ऑब्जेक्टिव सवालों को हल करने का प्रयास भी इस सेशन के अंदर करेंगे। तो आज की पहली जानकारी के ऊपर अपन चलते हैं। ट्यूलिप फेस्टिवल की बात करें अपन तो ट्यूलिप फेस्टिवल अपन को पता है कि एशिया के अंदर सबसे बड़ा जो है वो ट्यूलिप गार्डन कहाँ पे है, जम्मू एंड कश्मीर के अंदर है। जम्मू कश्मीर के अंदर तीन April से जो है ये फेस्टिवल शुरू हुआ है और आने वाले पाँच दिनों तक ये फेस्टिवल यहाँ पे चलेगा। इसके बाद में सेकंड जो इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे, देश में पहली बार महिला जो है वो क्रिकेट अवार्ड जो है अभी हाल ही के अंदर दिया गया है और वो राजस्थान सरकार के राजस्थान क्रिकेट संघ के द्वारा जो है वो प्रदान किया गया है। इस अवार्ड का नाम आपको पूछा जा सकता है तो सुंदर कांति जोशी अवार्ड इसका नाम है और प्रियंका शर्मा, आयुषी गर्ग और सिमरन चौधरी को ये सम्मान अभी हाल ही के अंदर दिया गया है। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन देखो, अभी हाल ही के अंदर विश्व का हाईएस्ट रेलवे ब्रिज जो है वो सोमवार को बताया जा रहा है कि पाँच April को इसका कार्य पूरा हो रहा है और ये विश्व के अंदर जो है सबसे हाईएस्ट रेलवे ब्रिज है जो चिनाब नदी के ऊपर जम्मू कश्मीर के अंदर जो है वो बन रहा है। लगभग बताया जा रहा है चौदह सौ करोड़ की लागत इस ब्रिज को बनाने में आई है। तो ये महत्वपूर्ण सवाल है जो एग्ज़ाम की दृष्टि से आपको पूछा जा सकता है। अभी हाल ही में आरबीआई ने अपने एक आंकड़े जारी किए हैं जिसमें बताया है कि 26 मार्च 2021 तक भारत का जो फॉरेक्स है वो 579.2 बिलियन यहाँ पे रहा है। देखो फॉरेक्स का मतलब यहाँ पे होता है फॉरेन रिजर्व, यानी जो है विदेशी जो मुद्रा भंडार है उसको यहाँ पे बोला जाता है। उसमें सबसे अहम हिस्सा होता है फॉरेन करेंसी असेट का, जिसको एफसीए बोलते हैं। उसके बाद में इसमें गोल्ड को भी इंक्लूड किया जाता है। एसडीआर भी यहाँ पे होता है जो कि एक विशेष इकाई है आईएमएफ की। इसके अलावा जो है जो रिजर्व ट्रेंच है यहाँ पे आईएमएफ के अंदर, उसको भी यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है। स्पेशल ड्राइंग राइट्स है यहाँ पे एसडीआर, ये कई बार फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछी जाती है, तो इसका ध्यान रखेंगे। तो ये सारा संगठन मिलकर ही फॉरेक्स का निर्माण करता है। तो फॉरेक्स जो है वो कम ज़्यादा होता रहता है अकॉर्डिंग टू व्यापार की वजह से, एक्सपोर्ट इंपोर्ट की वजह से, या फिर जो है वो बाहर से जो है वो करेंसी कितना फ्लो हो रहा है देश के अंदर, उसके आधार पर ये चीज़ें चेंज होती रहती हैं।
इसके बाद में सेना के द्वारा घर की बात एक इनिशिएटिव प्रोग्राम शुरू किया गया है, जो बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के द्वारा शुरू किया गया है, राजस्थान बोर्ड पे लगे हुए बीएसएफ जवानों के लिए। इसका मुख्य उद्देश्य उनको मानसिक तनाव से बचाना है और उनकी जो पर्सनल समस्याएँ हैं उनसे उनको निजात दिलाना या उनसे रिलीफ पहुंचाना यहाँ पे इसका उद्देश्य है। तो घर की बात आपको पूछा जा सकता है किस बॉर्डर पे तैनात जो है वो यहाँ पे बीएसएफ के जो है जवानों के लिए शुरू की गई है, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में हाल ही के अंदर कलिंगा अवार्ड जो है वो दिया गया है विश्व भूषण हरिचंदन को, और ये वर्तमान में आंध्र प्रदेश के राज्यपाल हैं। सरला साहित्य के द्वारा ये पुरस्कार दिया जाता है। कुछ और पुरस्कारों की अपन चर्चा करें तो 2019 का दादा साहब फाल्के पुरस्कार रजनीकांत को दिया गया है। सरस्वती सम्मान 2020 डॉक्टर शरण लिम्बाले को दिया गया है। व्यास सम्मान की बात करें 2020 का तो प्रोफेसर शरद पगारे को दिया गया है। आज के वीडियो में अब आगे चलते हैं, डिजिट इंश्योरेंस के बारे में बात करें तो डिजिट इंश्योरेंस एक जनरल इंश्योरेंस कंपनी है जिसका ब्रांड एम्बेसडर अभी विराट कोहली को नियुक्त किया गया है। पब्लिक एंटरप्राइजेज सिलेक्शन बोर्ड जो है जिसको पीएसईबी कहा जाता है, इसमें चेयरपर्सन अभी हाल ही के अंदर मल्लिका श्रीनिवासन को नियुक्त किया गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल हो सकता है ये एग्ज़ाम की दृष्टि से। इसके बाद में तीन लाख डॉलर जो है वो भारत ने अभी जो है दिए हैं किसको, यूएन की एक विशेष एंटिटी को जो महिलाओं के अधिकारों के लिए संघर्ष करती है विश्व भर के अंदर। तो for gender equality and women empowerment के लिए ये दिया गया है। यूएन वुमेन का मुख्यालय आपको पूछा जाए तो न्यूयॉर्क जो है वो अमेरिका के अंदर इसका मुख्यालय है। आज के वीडियो की नेक्स्ट इंफॉर्मेशन है अम्बोली बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट जो महाराष्ट्र के अंदर अभी हाल ही के अंदर बायोडाइवर्सिटी साइट के रूप में घोषित किया गया है। यहाँ पे एक विशेष तरीके की रेयर पाई जाने वाली रंग बिरंगी जो है फ्रेश वाटर फिश पाई गई है, जिसका नाम जो है सचिस्त्रु हिरंकसी जो है वो इसका नाम है यहाँ पे, तो ये नाम भी आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे अम्बोली कहाँ पे पाया जाता है या किस वेस्टर्न घाट का एरिया का हिस्सा है, तो ये महाराष्ट्र के अंदर है। इसके बाद में एडुगार्ड हैगर जो प्राइम मिनिस्टर नियुक्त किए गए हैं स्लोवाकिया के, सेंट्रल यूरोप के अंदर ये देश मौजूद है। कैपिटल इसकी पूछी जाए तो ब्रेस्टिस्लावा जो है वो इसकी कैपिटल है और करेंसी इसकी यूरो है। इसके बाद में अगला जो है वो बिंदु है भारत का सबसे बड़ा जो है वो तैरता हुआ सोलर पावर प्लांट। तो ये सबसे बड़ा भारत का तैरता हुआ सबसे बड़ा सोलर पावर प्लांट तेलंगाना के अंदर जो है वो बनाया गया है। 450 एकड़ वाले क्षेत्र के अंदर फैला हुआ है। 100 मेगा मेगावाट जो है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने की क्षमता है इसकी और तेलंगाना के रामागुंडम नामक जगह के ऊपर इसको स्थापित किया गया है, वहाँ के अंदर जो है वो ये स्थापित है।
लेकिन कभी भी आपको एग्ज़ाम की दृष्टि से ये पूछा जाए कि विश्व का सबसे बड़ा जो है वो फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट कहाँ पे बनाया जा रहा है, तो ये नर्मदा नदी के ओमकारेश्वर डैम के ऊपर बनाया जा रहा है और ये कहाँ से, कौन से राज्य से जुड़ा हुआ है, मध्य प्रदेश से। 600 मेगावाट की इसकी जो है वो कैपेसिटी रहेगी। बताया जा रहा है कि 2030 तक ये बनकर जो है वो तैयार हो जाएगा। पेटीएम मनी ने अभी हाल ही के अंदर टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट और इनोवेशन सेंटर स्थापित किया है पुणे महाराष्ट्र के अंदर। वैसे इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बेंगलोर के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। प्रधानमंत्री के द्वारा रोजगार उन्मुख करने के लिए यानी पीएम एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम चलाया गया है, जिसको पीएम ईजीपी शॉर्ट में कहा जाता है। इस योजना के तहत अभी हाल ही के अंदर एक रिकॉर्ड स्थापित किया गया है फाइनेंशियल ईयर 2020-21 के अंदर, जिसके तहत पाँच पॉइंट पचानवे लाख रोजगार जो है वो इसके तहत दिए गए हैं और ये अब तक का सबसे बड़ा रिकॉर्ड है। इसको चलाने वाली एजेंसी जो है वो कौन है, इस यानी जिसके मुताबिक ये जो है वो प्रोग्राम चलाया जाता है, तो केवीआईसी है। केवीआईसी का मतलब खादी विलेज इंडस्ट्रीज़ कमीशन है और इसका मुख्यालय कभी आपको पूछे जाए केवीआईसी का तो मुंबई के अंदर है। तो अभी अपन ने देख भी लिया, ये एक नोडल एजेंसी है पीएम ईजीपी योजना के लिए। केवीआईसी कौन से मंत्रालय के अधीन काम करती है? Micro small medium enterprises industry के तहत ये काम करने वाली कमीशन है, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में अगले महत्वपूर्ण बिंदु पे चलते हैं। वन धन जो है विकास योजना के तहत जो है, जिसके तहत वनों के जो महत्वपूर्ण उत्पाद हैं उनको जो है वो परिष्कृत किया जाता है, अलग तरीके से पैकिंग की जाती है और उनकी ब्रांडिंग की जाती है। तो इसके अंदर मणिपुर राज्य ने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है। मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के अंतर्गत आता है ट्राइफेड जिसको बोल सकते हैं। इस ये मंत्रालय अभी किसके अधीन है? अर्जुन मुंडा के अधीन है, यानी इसके मंत्री अर्जुन मुंडा है। इसके बाद में आज ही के दिन इंटरनेशनल माइन अवेयरनेस दिवस भी मनाया जाता है, यानी खदान से जुड़ा हुआ है, लैंड माइंस वगैरह जो बिछाई जाती है उनके प्रति जागरूकता लाना है लोगों के अंदर। तो ये 4 April को मनाया जाने वाला दिवस है। इसकी थीम आपको पूछी जाए तो परसिवरेंस, पार्टनरशिप एंड प्रोग्रेस इसकी जो है वो इस साल की थीम है। अगली जानकारी यहाँ पर डिजिटल पेमेंट को लेकर है। एसीआई वर्ल्ड वाइड रिपोर्ट एक जारी की गई है और ये ACI world wide report UK के द्वारा जारी की गई है। इसके मुताबिक highest number of digital payment के मामले में भारत जो है वो प्रथम स्थान के ऊपर है, जिसने पचास सॉरी 25.5 बिलियन जो है जो है ट्रांजैक्शंस यहाँ पे हुए हैं, डिजिटल पेमेंट्स इसके हुए हैं 2020 के अंदर। यदि इस रैंकिंग के अंदर बात की जाए तो चाइना सेकंड पोजीशन पे है, साउथ कोरिया थर्ड पे और थाईलैंड जो है वो फोर्थ पोजीशन के ऊपर है। तो ये आपको पूछा जा सकता है कि फर्स्ट पोजीशन पे कौन है, इंडिया इसके अंदर फर्स्ट पोजीशन के ऊपर है।
अगली जानकारी नियुक्ति को लेकर है। डायरेक्टर जनरल बनाया गया है एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन का। इसका मुख्यालय कभी भी पूछा जाए तो ध्यान रखना, नई दिल्ली के अंदर इसका मुख्यालय है। मुखमीत एस भाटिया को इसका डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया गया है। इसके बाद में कुछ जानकारी अपन भारतीय रेलवे से संबंधित ले लेते हैं जो आपको ध्यान रखनी है, एग्जाम में पूछी जा सकती है। इंडियन रेलवेज में आपको ध्यान रखना है कि इंडियन रेलवे ने 2020-21 के अंदर 6000 जो है वो 15 किलोमीटर की रेल लाइन का विद्युतीकरण किया है और ये अपने आप में एक रिकॉर्ड भारत के अंदर रहा है। यदि इलेक्ट्रिफिकेशन की टारगेट की बात करें तो इस इंडियन रेलवे ने 2024 तक जो है पूर्णतः विद्युतीकरण इलेक्ट्रिक लाइंस को करने के यहाँ पे जो ट्रेन की लाइनें हैं वहाँ पे पूर्णतः इलेक्ट्रिफिकेशंस किए जाएंगे, जबकि ग्रीन रेलवे का टारगेट जो है रेलवे ने 2030 का रखा है। Sunit Sharma Indian railway board के सीईओ हैं, ये भी कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी ये है। अगली जानकारी है, भारत ने अभी हाल ही के अंदर 800 करोड़ की सहायता राशि दी है नेपाल को। क्यों दी गई है ये कई बार पूछ लिया जाता है, तो वहाँ पे रोड के कंस्ट्रक्शंस के लिए भारत ने ये सहायता राशि नेपाल देश को दी है। अनिया मिथुन अभी चर्चा के अंदर रहे हैं क्योंकि इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है वुशु चैंपियनशिप के अंदर, 70 किलोग्राम वर्ग में ये इन्होंने जीता है। और एशिया वुशु चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ पे किया गया था? नेपाल के अंदर किया गया था। ये मूल रूप से किस राज्य के हैं ये खिलाड़ी? केरल से हैं। कैपेसिटी बिल्डिंग कमीशन बनाया गया है और इसके अध्यक्ष जो हैं वो आदिल जैनुल भाई को नियुक्त किया गया है। कैपेसिटी बिल्डिंग कमीशन, देखो इसका कार्य क्या है कि जितने भी सिविल सेवक जो हैं वो भारत के अंदर सरकारी जो कर्मचारी हैं उनको प्रशिक्षित किया जाएगा, उनको जो है वो किस तरीके से वो अपनी सेवाओं को एग्जीक्यूट समाज के हितों के लिए कर सके, इसका काम जो है वो यहाँ पे यही रहेगा। इसके बाद में एक किताब है सुपारी पलाना, जो है वो तेलुगु अनुवाद है एक तरीके से, ये लेखक इसके शैलेंद्र जोशी रहे हैं। इस किताब का इनॉग्रेशन वेंकैया नायडू ने किया है, यानी देश जो देश के उपराष्ट्रपति भी वर्तमान के अंदर है। 14 अप्रैल को जो है वो सार्वजनिक अवकाश की घोषणा भारत सरकार ने की है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जन्मतिथि है ये, और इसी दिन जो है वो सरकार ने ये घोषणा की है कि देश के अंदर सभी सरकारी जो है वो दफ्तरों के अंदर अवकाश रखा जाएगा। एच वन बी वीज़ा जो है वो अमेरिका के द्वारा दिया जाता है और IT professionals को ये मिलता है। डोनाल्ड ट्रंप ने जो है वो कुछ समय पहले इसके ऊपर प्रतिबंध लगा दिया था, लेकिन अभी इससे प्रतिबंध जो है वो हटा दिए गए हैं। जीडीपी टारगेट के बारे में अपन जानकारी यहाँ पे लें तो ई एस कैप यानी जो कि यूएनओ की ही एक संस्था है जिसने बताया है कि भारत की जीडीपी 7% रहने का अनुमान है। Economic social survey of Asia and the Pacific 2021 इस रिपोर्ट का नाम है। यहाँ पे यूएनएसकैप जो है वो हेडक्वार्टर पूछा जाए तो बैंकॉक थाईलैंड के अंदर इसका मुख्यालय यहाँ पे स्थित है।
इसके बाद में जीडीपी के ही एक अनुमान में क्रिसिल का भी यहाँ पे ध्यान रखना है। Credit rating information service India limited है, मुख्यालय पूछा जाए तो मुंबई के अंदर है। इन्होंने भारत की जो है वो जीडीपी का अनुमान माइनस सात प्रतिशत लगाया है फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए, लेकिन 2022 में इन्होंने जो है प्लस में 11 प्रतिशत बताया है। क्रिसिल देखो ये सवाल कई बार आता है, स्टैंडर्ड एंड पुअर ग्लोबल जो है वो जो रेटिंग एजेंसी है उसकी सहायक संस्था है, और क्रिसिल वो संस्था भी है जो भारत के अंदर पहली जो है वो साख निर्धारण करने वाली कंपनी के रूप में स्थापित हुई थी 1988 के अंदर। मुद्रास्फीति के टारगेट को भी जो है वो आरबीआई ने अभी डिसाइड किया है। आइडियल रेंज जो है वो यहाँ पे इन्फ्लेशन की चार प्रतिशत रहनी चाहिए, प्लस माइनस टू परसेंट यहाँ पे हो सकता है। और आने वाले पाँच वर्षों के लिए ये टारगेट रखा जाएगा, यानी 31 मार्च 2026 तक यही टारगेट रहने वाला है भारतीय अर्थव्यवस्था के अंदर। तो ये दो से लेके छः प्रतिशत तक का जो रेंज है यहाँ पे, उसी को फ्लेक्सिबल इन्फ्लेशन टारगेट यहाँ पे बोला गया है, और आइडियल रेंज इसकी कितनी हो जाएगी, चार प्रतिशत हो जाएगी। इसके बाद में एक शॉर्ट जो है वो वीडियो बनाने वाला प्लेटफॉर्म भी जो है वो थ्रेडिट ऐप के नाम से जो है वो निकाला गया है, और ये इस पे किसका मालिकाना हक है, गूगल ने इसको जो है वो ईजाद किया है। इसके बाद में भारत के अंदर पहली बार जो है वो दो हरित ऊर्जा कुशल शहर बनाए जा रहे हैं, और ऐसा करने वाला भारत का पहला राज्य जो है वो कौन सा बना है, बिहार बना है। लखता सेंटर अभी चर्चा के अंदर रहा है क्योंकि ऊंची इमारतों के लिए इसको जो है वो सम्मानित किया गया है। लखता सेंटर कहाँ पे जो है वो मौजूद है, रसिया के अंदर है, और पहली बार इसको एम्पोरिस स्काई स्क्रेपर अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया है। एम प्राइम प्रोग्राम जो है वो नीति आयोग का जो है वो किससे संबंधित है अपन देखते हैं। तो एम प्राइम में एम का मतलब है Atal innovation mission, programme for research on innovation market readiness and entrepreneurship इसका पूरा नाम है। Bill and Melinda Gates foundations की मदद से ये जो प्रोग्राम है उसके माध्यम से देश के अंदर जो साइंस बेस्ड स्टार्टअप्स हैं उनको स्थापित करने के लिए प्रोत्साहन किया जा रहा है। तो नीति आयोग का एम प्राइम प्रोग्राम का उद्देश्य जो है वो नए नए स्टार्टअप्स को जो है वो प्रोत्साहित करना है जो विज्ञान आधारित गतिविधियों को आगे देश के अंदर बढ़ा रहे हैं। आज का अगला current affair agriculture infrastructure fund को लेकर है। ये फंड स्कीम जो है भारत ने लॉकडाउन के समय चालू की थी भारतीय एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर को सुदृढ़ करने के लिए। तो इस स्कीम का लाभ उठाने के मामले में मध्य प्रदेश प्रथम स्थान के ऊपर रहा है। अभी एक April, April को अपन ने देखा था उत्कल दिवस भी मनाया गया था, और एक April को ही भारत के अंदर केंद्रीय बैंक यानी आरबीआई की स्थापना दिवस भी था। तो आरबीआई का स्थापना दिवस कितने नंबर का था, तो एटी सिक्स्थ जो है वो नंबर का यहाँ पे स्थापना दिवस आरबीआई ने मनाया है।
यूपीआई ट्रांजैक्शन यानी यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस जिसको कहा जाता है, यूपीआई बोलते हैं, एक बिलियन जो है वो ट्रांजैक्शंस क्रॉस करने वाली भारत की पहली कंपनी कौन सी बन गई है? फ़ोन पे बन गई है। और वैसे एग्जैक्ट जो है वो डेटा कौन से है? 1.3 बिलियन ट्रांजैक्शंस इसने जो है वो पहली बार पार किए हैं और ये देश की पहली कंपनी यहाँ पे इस मामले में बन गई है। यूलपिन बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है, जैसे जो है वो किसी व्यक्ति की पहचान आधार संख्या के आधार पर की जाती है, उसी तरीके से उल्पिन यानी unique land parcel identification number है, जो 14 संख्याओं का जो है वो एक कोड रहेगा। मार्च 2022 से ये पूरे देश के अंदर लागू होने वाला है। इसका उद्देश्य क्या है कि जो प्रत्येक भूखंड देश के अंदर है उसकी पहचान एक यूनिक तरीके से की जा सके, इसीलिए इसको भूमि की आधार संख्या भी माना जा रहा है। आजकल आसाम के अंदर चुनाव चल रहे हैं और इन चुनावों के अंदर संविधान के एक आर्टिकल 244 ए की बड़ी चर्चाएँ हो रही हैं। थोड़ा सा अपन को इसके बारे में भी जान लेना है कि ये ऑटोनोमस स्टेट को डेवलप करने से संबंधित है। जो आसाम के कुछ आदिवासी वर्ग हैं उसके तहत एक स्वायत्त राज्य की मांग कर रहे हैं, यानी एक स्वतंत्र राज्य की मांग यहाँ पे की जाती है। इसके तहत स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन पैक्ट की बात की जाए तो ये एक संधि है जो 25 वर्षीय लंबी अवधि के लिए की गई है। चाइना और ईरान के बीच में ये समझौता अभी हाल ही के अंदर हुआ है, जिसके तहत जो राजनीतिक है, आर्थिक है और स्ट्रेटेजिक कंपोनेंट इसके अंदर शामिल किए गए हैं। तो ईरान के ऊपर लगातार प्रतिबंध जो है अमेरिका के द्वारा जो है वो लगाए गए थे और इसके चलते ईरान जो है वो काफ़ी दबाव में है, इसीलिए इसको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक सहयोग की आवश्यकता है और ये काफ़ी ज़्यादा इंपोर्ट के मामले में जो है वो चाइना पे डिपेंडेंट भी है, इसीलिए ये संधि जो है वो यहाँ पे इसके साथ की गई है। इसके बाद में फाइनेंशियल ईयर 2020-21 के अंदर प्रधानमंत्री आवास योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना और जी का मतलब यहाँ पे जो है वो क्या है, ग्रामीण, जो ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर आवासीय जो टारगेट था यहाँ पे 2020-21 के अंदर, उसको यहाँ पे मंत्रालय ने केवल 5.4% ही इस टारगेट को प्राप्त किया है। तो ये ध्यान रखेंगे कि टारगेट यहाँ पे प्राप्त पूरा नहीं किया गया है। अब जो है वो अपन महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव सवालों की चर्चा करेंगे। आप फटाफट आंसर जो है वो इनके कमेंट बॉक्स में देते जाएँगे। तो आज का पहला सवाल है, as per the finance ministry all businesses with turnover more than should mandatorily furnish 6 digit HSN code from April first 2021। तो ये एक एचएसएन कोड है यहाँ पे जो बेसिकली जो है वो जीएसटी से आधारित है, यहाँ पे जीएसटी के लिए ही है और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर डब्ल्यूसीओ यानी वर्ल्ड कस्टम ऑर्गेनाइजेशन, डब्ल्यूसीओ का मतलब क्या हो गया, वर्ल्ड कस्टम ऑर्गेनाइजेशन। तो ये वर्ल्ड कस्टम ऑर्गेनाइजेशन जिसका मुख्यालय जो है वो आपको पता होना चाहिए ब्रुसेल्स बेल्जियम के अंदर है। तो ये एक टैक्स के लिए ही एचएसएल नंबर जो छह संख्याओं का है ये अनिवार्य हो गया है यहाँ पे व्यापारियों को लेने के लिए, और ये कितने करोड़ से ऊपर के लेन देन करने वाले बिजनेसेस के लिए अनिवार्य है यहाँ पे, तो पाँच करोड़ से ऊपर के लेन देन करने वाले व्यापारियों के लिए। इसके बाद में अगला सवाल है, एक न्यू अम्ब्रेला एंटिटी का गठन जो है वो किया जा रहा है रिटेल पेमेंट के लिए। न्यू अम्ब्रेला एंटिटी देखो यहाँ पे नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है यहाँ पे, और ये नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन जो है वो ई कॉमर्स, अमेजॉन और वीज़ा कार्ड के साथ मिलकर कौन इसका जो है वो गठन कर रहा है यहाँ पे, तो ICICI bank, HDFC bank, Axis bank, both first and third. तो इसका ऑप्शन जो है वो आंसर कौन सा सही रहेगा, फोर्थ ऑप्शन इसका आंसर यहाँ पे सही है। इसके बाद में अगले सवाल पे चलते हैं। In which country the Fagradalsfjall volcano erupted for the first time in thousands of year. हजारों सालों में पहली बार जो है वो ये ज्वालामुखी जो है वो फटा है। ये ज्वालामुखी कहाँ पे है ये आपको बताना है, इटली, रसिया, नॉर्वे, आइसलैंड। तो इसका आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन इसका आंसर है, यानी आइसलैंड के अंदर ये जो है वहाँ पे मौजूद है। Under the first national policy of rare disease, the government will provide one-time government financial assistance. तो जो यहाँ पे रेयर डिजीज़ है जिसको एनपीआरडी स्कीम सरकार ने अभी शुरू की है, जिसके तहत सरकार जो है वो यहाँ पे कितने रुपए तक का फाइनेंशियल असिस्टेंस देगी, 10 लाख, 15 लाख, 5 लाख और 20 लाख। तो 20 लाख रुपए तक का फाइनेंशियल असिस्टेंस यहाँ पे दिया जाएगा। इसके बाद में अपन ने देखा था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अभी बांग्लादेश की यात्रा पे, पे थे और उसी दौरान जो है वहाँ के एक मुस्लिम जो समूह है उसने उन्होंने उनकी यात्रा का काफ़ी ज़्यादा विरोध किया था और उसकी झड़प में काफ़ी लोग पुलिस के द्वारा मारे भी गए थे। तो उसी ग्रुप का नाम यहाँ पे हफाजत जो है वो हफाजत ए इस्लाम है यहाँ पे, और ये ग्रुप किस देश से संबंधित है जो चर्चा में रहा है ये आपको बताना है। तो सीधा सीधा आंसर आपका क्या हो जाएगा, बांग्लादेश हो जाएगा। इसके बाद में इंडियन आर्मी जो है वो संथार ओग्रो सेना 2021 युद्ध अभ्यास में भाग लेने जा रही है यहाँ पे, या भाग ले रही है यहाँ पे। ये युद्धाभ्यास जो है वो बांग्लादेश अपनी जो है पचासवीं स्वतंत्रता की वर्षगांठ मना रहा है, उस उपलक्ष्य पे इसको जो है वो आयोजित किया गया है। तो आयोजन किसने किया है ये आपको पूछा गया है, वो will host. तो यहाँ पे होस्टिंग कौन कर रहा है, बांग्लादेश इसकी जो है वो होस्टिंग यहाँ पे कर रहा है। अगला सवाल यहाँ पे दिवस से जुड़ा हुआ है, उत्कल दिवस जो कि उड़ीसा का स्थापना दिवस भी है, ये जो है प्रतिवर्ष एक अप्रैल को मनाया जाता है। तो आपका सीधा आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, उड़ीसा हो जाएगा। इसके बाद में ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स के अंदर जो है वो यहाँ पे भारत की रैंक पूछी गई है। तो यहाँ पे 112 जो पिछले साल रैंक थी उससे ज़्यादा हालात ख़राब होकर भारत की रैंक कहाँ पे पहुँच गई है, 140 पे पहुँच गई है।
अगला सवाल, पैन संख्या को आधार जो है वो नंबर से जुड़ाने की प्रक्रिया है, तो इसकी जो है वो अंतिम तिथि अब जो है वो कितनी कर दी गई है? अगस्त thirty first, April three zero, July thirty first या जून थर्टी। तो यहाँ पे जून थर्टी इसकी जो है वो अंतिम तिथि यहाँ पे जो है वो कर दी गई है। Who has been awarded with the fifty first Dada Saheb Phalke award? तो इक्यावनवा जो है वो दादा साहब फाल्के अवार्ड किसके द्वारा दिया गया, किसको दिया गया है? तो रजनीकांत को यहाँ पे जो है वो यहाँ पे ये अवार्ड जो है वो दिया गया है। तो ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि किसको ये सम्मान जो है वो 2019 का ये सम्मान है, ये भी ध्यान रखेंगे। 2018 का मैंने बताया था अमिताभ बच्चन को दिया गया था, तो ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। इसके बाद में सरकार के द्वारा एक योजना चलाई जाती है जिसको पीएलआई स्कीम कहा जाता है, प्रोडक्शन लिंक्ड स्कीम इसको बोलते हैं, कई बार इसकी फुल फॉर्म भी पूछ लेते हैं। जो फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री के लिए है यहाँ पे इसको टोटल जो है वो कितना आउटले यानी कितनी राशि आवंटित की गई है छः सालों के लिए, तो 10,900 करोड़ रुपए यहाँ पे इसको आवंटित किए गए हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है ये आने वाले एग्जामों के लिए। इसके बाद में फार्मूला रेस के बारे में बात करें तो 2021 का बहरीन ग्रांड प्रिक्स जो है वो लेविस हैमिल्टन ने यहाँ पे जीता है। इसके बाद में अगला सवाल जो है वो स्मॉल सेविंग जो स्कीम्स हैं उसकी दरों को लेकर है। यहाँ पे अपन को पता होना चाहिए कि सरकार ने जो निर्णय लिया था दरों को घटाने का, उसको 1 अप्रैल को वापस सरकार ने पलट दिया और यहाँ पे दरों को जो है वो बरकरार रखा गया है। तो यहाँ पे नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट्स की जो है वो दरों के ऊपर फर्स्ट क्वार्टर में कितनी दर रहेगी ये आपको बताना है। तो छः पॉइंट आठ आठ प्रतिशत दर इसके ऊपर रखी गई है। देखो आपको पब्लिक प्रोविडेंट फंड का पूछा जाए कितनी दर है तो 7.1 प्रतिशत है। मंथली इनकम स्कीम का पूछा जाए तो इसकी दर यहाँ पे है 6.6 परसेंट। किसान विकास पत्र की आपको दर पूछी जाए तो इसकी दर है 6.9 प्रतिशत। लेकिन कई बार इसमें ये सवाल पूछ लेते हैं कि मैच्योरिटी पीरियड कितना है, तो यहाँ पे 124 महीना जो है इसका मैच्योरिटी पीरियड है किसान विकास पत्र का। इसके अलावा बच्चियों के लिए खोला जाने वाला जो अकाउंट है यानी सुकन्या समृद्धि अकाउंट है, उस पर ब्याज दर 7.6 प्रतिशत दी जाती है। एक महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पे आपको और ध्यान रखनी है कि छोटी जो बचत योजनाएँ हैं उसमें सबसे ज़्यादा निवेश जो है जो करने वाला भारत के अंदर राज्य कौन सा है, महाराष्ट्र है। जबकि यहाँ पे सेकंड पोजीशन पर वेस्ट बंगाल है यहाँ पे और थर्ड पोजीशन पर यूपी है। तो कभी भी आपको एग्जाम में पूछा जाए कि शुद्ध निवेश के मामले में सबसे ज़्यादा जो छोटी बचत योजनाएँ हैं उसमें निवेश कौन करता है या शीर्ष तीन राज्य कौन से हैं, तो महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल और यूपी ये ऐसे राज्य हैं जो सबसे ज़्यादा निवेश करते हैं यहाँ पे।
इसके बाद में इंटरनेशनल चिल्ड्रंस बुक डे कब मनाया जाता है ये आपको बताना है। तो 2 अप्रैल को ये दिवस जो है वो प्रतिवर्ष मनाया जाता है। अगला सवाल नियुक्ति को लेकर है। Subhash Kumar has recently been appointed as the chairman and managing director and CMD of which company. तो सुभाष कुमार अपन को ध्यान होना चाहिए ये कौन सी कंपनी से रिलेटेड है, ओएनजीसी से, oil and natural gas corporation में नियुक्ति अभी इनको दी गई है। वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे के बारे में अपन ने विस्तार से चर्चा की थी, मैंने उसकी बीमारी के लक्षण भी बताए थे आपको। तो ये दिवस आपको ध्यान रखना है कब मनाया जाता है, 2 अप्रैल को ये दिवस जो है मनाया जाता है विश्व भर के अंदर। इसके बाद में अगला सवाल आज ही के करंट अफेयर की जो अपन ने चर्चा की थी उसी से जुड़ा हुआ है। ईएसआईसी के अंदर डायरेक्टर जनरल किन को नियुक्त किया गया है ये आपको बताना है। तो यहाँ पे मुखमीत जो है वो एस भाटिया को यहाँ पे नियुक्ति दी गई है इस पद के ऊपर। इसके बाद में जो है वो ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट अपन ने देखी थी कि भारत का 140वां स्थान था, लेकिन यहाँ पे टॉप पोजीशन पे पूछा गया है कि कौन सा देश सबसे सर्वश्रेष्ठ जो है प्रदर्शन किया है, यानी जहाँ पे महिलाओं को एक अच्छा समाज के अंदर जो है अधिकार मिला हुआ है, सशक्तिकरण वहाँ पे समाज के अंदर अच्छा है, तो ये देश कौन सा है, आइसलैंड यहाँ पे उस स्थान के ऊपर मौजूद है फर्स्ट पोजीशन के ऊपर। अगला सवाल यहाँ पे इंटरनेशनल चिल्ड्रंस बुक डे को लेकर है 2021 के। ये स्पॉन्सर कंट्री पूछी गई है यहाँ पे, United State, New Zealand, Australia, Denmark. तो इसका जो है इंटरनेशनल चिल्ड्रंस बुक डे का स्पॉन्सर जो यहाँ पे है वो कौन है, यूनाइटेड स्टेट है। म्यूजिक ऑफ वर्ड्स जो है वो इसकी थीम है, तो म्यूजिक ऑफ वर्ड्स इसकी यहाँ पे थीम है, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में स्मॉल सेविंग स्कीम्स को लेकर ही यहाँ पे दर पूछी गई है। सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम के लिए कितनी प्रतिशत दर अभी फर्स्ट क्वार्टर के अंदर निर्धारित है यहाँ पे, तो ये आपको ध्यान रखना है कितनी दर निर्धारित है, 7.4% की दर यहाँ पे निर्धारित है। अभी हाल ही के अंदर सरकार ने अपने जो है इस वित्तीय जो पिछला वित्तीय वर्ष था उसके अंतिम दिन यानी 31 मार्च 2021 को सरकार ने सरकारी बैंकों को यानी चार सरकारी बैंकों को 14,500 करोड़ रुपए देने की बात कही। What amount of capital infusion was announced by government for banks in fiscal जो है वो 2021 यानी 2020-21 के अंदर कुल कितनी राशि जो है वो सरकार ने इसको मिलाकर यहाँ पे बांटी है, ये आपको बताना है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो आंकड़े हैं, यदि आप फाइनेंशियल एग्जाम देने जा रहे हैं तो 20,000 करोड़ की राशि पिछले साल यहाँ पे सरकार के द्वारा बांटी गई है। इसके बाद में जो है एक नई टाइमलाइन यानी emergency credit line guarantee scheme है 3 लाख करोड़ की ये, जिसको ई सी एल जी एस कहा जाता है, जो माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए है, उसकी डेडलाइन जो है वो यहाँ पे यानी कब तक लागू रहेगी ये आपको ध्यान रखना है यहाँ पे। तो जून 30 तक इसको देश के अंदर लागू कर दिया गया है। इसके बाद में सरकार के द्वारा जो पैसा उधार लिया जाता है वेजेस एंड मींस एडवांस के माध्यम से, जो आरबीआई की यहाँ पे मदद करता है इस तरीके से पैसा लेने के लिए, तो फाइनेंशियल ईयर 2021-22 के अंदर सरकार ने जो यहाँ पे पैसा उधार लेगी उसमें राशि है बारह पॉइंट जो है वो पाँच लाख करोड़। ये तो टोटल राशि है पूरे वर्ष की, लेकिन पहले हाफ में पूछा गया है यानी पहली छह माही में सरकार कितना पैसा यहाँ पे जुटाने का टारगेट रखा गया है, तो लगभग 60% हिस्सा वो अपनी पहली छह माही के अंदर ही जुटा रहा है। तो 7.24 लाख करोड़ रुपए इस सवाल का जवाब यहाँ पे रहेगा, ये ध्यान रखना है। RBI has extended the timeline of for processing recurring online transactions. What is the new timeline for adhere to the rules? तो अपन ने देखा था ऑटो डेबिट के जो रूल्स हैं वो 1 अप्रैल से लागू होने थे, लेकिन सरकार ने अभी इसको रिलैक्सेशन दे दिया है बैंकों को और इसको एक्सटेंशन करके कब तक कर दिया है, सितंबर 2030 जो है वो सितंबर अप टू यानी अप टू सितंबर 2021 तक रहेगा। वैसे देखें तो 30 सितंबर 2021 तक अब ये जो है वो लागू नहीं होंगे देश के अंदर, रिलैक्सेशंस बैंक्स को दिए गए हैं इसके तहत। इसके बाद में एक को ब्रांडेड कार्ड है, uni carbon card. Uni carbon card देखो यहाँ पे एक को ब्रांडेड इसको क्रेडिट कार्ड कहा गया है। यूनियन बैंक ने जो है वो किसके साथ मिलकर इस कार्ड को जारी किया है, एचपीसीएल के साथ। ये आपको सीधा-सीधा ध्यान रखना है। तो जापानीज ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज के सप्लाई चेन को यहाँ पे सशक्त करने के लिए जेबीआईसी के साथ टाई अप अभी जो है वो लोन का किसने किया है भारत के अंदर, तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने ये लोन का जो है वो टाई अप यहाँ पे किया है। अगला सवाल जो है वो जीडीपी के अनुमान को लेकर है। विश्व बैंक ने भारत की जीडीपी का अनुमान अभी हाल ही के अंदर बताया था पिछले वीक, और ये आपको बताना है कि अनुमान कितना लगाया गया है, 10.1% ये अनुमान लगाया गया है। वज्र प्रहार नाम से एक जो है वो एक्सरसाइज की गई है भारतीय सेना और किस सेना के बीच में ये की गई है ये आपको बताना है। तो ये जो है वो यूनाइटेड स्टेट और भारतीय सेना के बीच में युद्ध अभ्यास यहाँ पे था। आज ही के वीडियो में अपन एक सम्मान की बात और की थी जिसमें सरस्वती सम्मान का भी जिक्र किया गया है। तो सरस्वती सम्मान 2020 किसको दिया गया है यहाँ पे, तो शरण कुमार लिम्बाले को ये सम्मान जो है वो दिया गया है। इसके बाद में बच्चों के ऊपर किताबें लिखने वाले एक प्रसिद्ध अमेरिकन लेखक जो है बेवर्ली क्लेरी का निधन हो गया था। तो यहाँ पे सीधा-सीधा आपको पूछा गया है कि ये प्रोफेशन क्या था, तो ये सीधी बात है किताबें लिखने का काम करते थे, लेखक थे, यानी ऑथर ये जो है वो थे।
अगली जानकारी यहाँ पे दिवस को लेकर है। इंटरनेशनल ट्रांसजेंडर ऑफ विजिबिलिटी जो का जो दिवस है वो पूरे विश्व के अंदर 31 मार्च को मनाया जाता है। यहाँ पे आनंदम जो है वो एक सेंटर ऑफ हैप्पीनेस का उद्घाटन रमेश पोखरियाल ने अभी हाल ही के अंदर किया था, लेकिन कहाँ पे किया था ये सवाल आपको पूछा गया है। तो ये उद्घाटन जो है वो आईआईएम जम्मू के अंदर जो है वो हाल ही के अंदर किया गया है। इसके बाद में क्रिकेट के खिलाड़ी हैं थिसारा पेरेरा, ये जो हैं वो इन्होंने छः छक्के लगाए हैं एक ओवर के अंदर, यानी six sixes in a single over लगाए हैं। ये क्रिकेट प्लेयर कौन से देश से संबंधित हैं, इसका जवाब आपको यहाँ पे देना है। तो इसका आंसर रहेगा श्रीलंका। श्रीलंका इसका आंसर यहाँ पे सही है। Name the Indian ranger who is the only Asian to win the prestigious International Ranger Award. तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो है जो वनों के अंदर रेंजर रहते हैं उसके अंदर जो है भारत के रेंजर को ये खिताब दिया गया है पूरे एशिया के अंदर। तो आपको ये बताना है कि ये सम्मान अभी हाल ही के अंदर किसको मिला है, इसका जिक्र भी अपन कर चुके हैं पिछले वीक के जो वीडियोस के अंदर। तो आंसर है महेंद्र गिरी। यहाँ पे आपको यदि किसी भी तरीके की जो है यहाँ पे कंफ्यूजन रहे या आप जो है वीडियोस को जो है वो पिछले वीडियोस को आप जो है दोबारा देख सकते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारियाँ मैं हर वीडियो के अंदर कवर करता हूँ। आपको निश्चित तौर पर मेरे वीडियो देखने से आपको एग्ज़ाम में फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि मैं लगभग सारी चीज़ें जो हैं वो कवर करने का जो है प्रयास यहाँ पे करूँगा। तो आप देखेंगे कि जो है जो मेरे वीडियोस के अंदर जो है वो सारी चीज़ें मैं संकलित करता हूँ, जो भी अलग-अलग न्यूज़पेपर से जुड़ी हुई है, चाहे वो हिंदी के न्यूज़पेपर हो चाहे इंग्लिश के न्यूज़पेपर हो, आपके लिए एक जगह सारी इन्फॉर्मेशन मैं संकलित करने का प्रयास यहाँ पे करता हूँ। बाद में कुछ एक नया बिल जो है वो इंडिया के बाद में दूसरे किसी देश ने भी अभी जो है वो जारी किया है, यानी यहाँ पे ये बिल जो है टू प्रोवाइड लीव यानी छुट्टी देने के लिए है मिसकैरेज और स्टिल बर्थ को लेकर, यानी पेड लीव यहाँ पे दी जाएगी महिलाओं को। तो ये जो है वो बिल अभी हाल ही के अंदर किसने पारित किया है, न्यूजीलैंड ने जो है वो पारित किया है भारत के बाद में। इसके बाद में जो है वो ड्रग्स को लेकर भी लोगों के अंदर जागरूकता जो है फैलाने को लेकर एक दिवस भी मनाया जाता है और ये दिवस भी मैंने आपको वीडियो के अंदर चर्चा की थी लास्ट वीक। ये दिवस 31 मार्च को जो है वो प्रतिवर्ष मनाया जाता है। इसके बाद में आज का ज़माना जो है वो तकनीकी को लेकर है और हमारे लगभग सारे जो है वो डेटा इलेक्ट्रॉनिकली जो है वो कंप्यूटर के अंदर संग्रहित रहते हैं। तो इसी के चलते विश्व स्तर पर वर्ल्ड बैकअप डे भी जो है वो प्रतिवर्ष मनाया जाता है। इसका जिक्र भी लास्ट वीक अपन ने किया था। तो इस ये कब मनाया जाता है, 31 मार्च को मनाया जाता है। इसके बाद में हाल ही के अंदर बेस्ट फिल्म का award sixty sixth Filmfare award के अंदर किसको दिया गया है, तो ये आपको बताना है। यहाँ पे थप्पड़ मूवी को ये सम्मान जो है वो दिया गया है।
इसके बाद में एक नेवल एक्सरसाइज जो है, युद्ध अभ्यास जो है वो किया जा रहा है, जिसका नाम ला पेरोज है। ला पेरोज को आयोजित करने वाला देश आपको यहाँ पे पूछा गया है, यानी कौन ऑर्गेनाइज इसको कर रहा है। देखो इसमें भाग लेने वाले देशों में ऑस्ट्रेलिया है यहाँ पे, जापान यहाँ पे है, अमेरिका यहाँ पे है और इंडिया यहाँ पे है। लेकिन इसका आयोजन जो है वो यहाँ पे कौन कर रहा है? फ्रांस कर रहा है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में जो है वो अगला सवाल अनिल धारकर को लेकर है, जिनकी अभी हाल ही के अंदर मृत्यु हो गई है। ये कौन से क्षेत्र से संबंधित हैं? तो ये पत्रकारिता से जो है वो संबंधित यहाँ पे हैं, जर्नलिज्म से जुड़े हुए थे, यानी एक जर्नलिस्ट ये थे। इसके बाद में अगला सवाल भारत की जीडीपी से ही जुड़ा हुआ है। जीडीपी के अनुमान को लेकर ही है। S and P Standard and Poor global rating agency है विश्व स्तर पे, जिसका मुख्यालय अमेरिका के अंदर है। इन्होंने भारत की जीडीपी का अनुमान वर्ष जो 2021-22 के लिए कितना लगाया है ये आपको बताना है, तो 11% का अनुमान यहाँ पे लगाया गया है। इसके बाद में अगला सवाल समझौतों को लेकर है। एमओयू का मतलब यहाँ पे मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग होता है, जिसको अपन हिंदी में समझौते यहाँ पे बोल सकते हैं। तो ये समझौते जो है यहाँ पे जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बांग्लादेश की यात्रा पे यहाँ पे गए थे, तब इनके द्वारा जो है वहाँ पे कितने समझौते जो है वो किए गए हैं, उनका जवाब आपको देना है, यानी how many MOUs have been signed between India and Bangladesh. तो इसका आंसर होगा फाइव एग्रीमेंट यहाँ पे या एमओयू पे साइन किए गए हैं, जो अलग-अलग क्षेत्रों को लेकर यहाँ पे हैं। इसके बाद में जो है वो एक कंपनी है जिसका नाम जो है एस्ट्रॉम है और ये महिलाओं के द्वारा संचालित एक स्टार्टअप है जिसका एक उत्पाद गीगा मैस जो है वो लॉन्च किया गया है। ये गीगा मैस उत्पाद जो है वो एक फाइबर यहाँ पे नेट है और ये बैंडविड्थ सब अर्बन और रूरल एरियाज़ के अंदर इंटरनेट के लिए उपलब्ध करवाया जा रहा है। यहाँ पे ये पूछा गया है कि ये कंपनी कहाँ पे आधारित है, तो बैंगलोर में इस कंपनी का मुख्यालय मौजूद है। इसके बाद में एशिया मनी के मुताबिक मैंने अलग-अलग रैंक आपको बताई थी। India's best bank for SMEs, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, अपन बार-बार इसका जिक्र कर रहे हैं। तो इसका जो है वो अवार्ड किसको दिया गया है? एचडीएफसी बैंक को दिया गया है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 45 पे चलते हैं। महाराजा छत्रसाला कन्वेंशन सेंटर का अभी हाल ही में उद्घाटन किया गया है और ये उद्घाटन उस जगह हुआ है जो मध्य प्रदेश की एक जो है वो यूनेस्को की हेरिटेज साइट भी है यहाँ पे, इसलिए ये पर्यटन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे ये कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन मध्य प्रदेश के जो है वो किस जगह पे किया गया है? खजुराहो मंदिर के अंदर जो है वो किया गया है। अगला सवाल एसएसएफ यानी शूटिंग फेडरेशंस को लेकर है। इस शूटिंग फेडरेशन का आयोजन जो नई दिल्ली के अंदर हाल हाल ही के अंदर किया गया था। मैक्सिमम मेडल्स जो हैं वो किसको मिले हैं, ये सवाल मैंने आपको क्विज के अंदर भी लास्ट वीक पूछा था, तो ये आप ध्यान रखेंगे। सबसे ज़्यादा मेडल लेने में भारत का पहला स्थान है, 30 मेडल यहाँ पे इनको मिले हैं, जिसमें से 15 गोल्ड इन्होंने इसके तहत जो है वो हासिल किए हैं। इसके बाद में मैंने आपसे चर्चा की थी एक इंडो कोरियन फ्रेंडशिप पार्क का उद्घाटन जो है वो दिल्ली के अंदर अभी हाल ही के अंदर किया गया है। ये कहाँ पे किया गया है, ये सवाल आपको पूछा गया है, तो जल्द से आप जवाब देंगे कहाँ पे किया गया है। दिल्ली कंटोनमेंट के अंदर जो है वो इसका उद्घाटन वहाँ पे किया गया है। इसके बाद में Shrimati Soma Mandal has been appointed as a new chairman of standing conference of public enterprises for two years beginning financial year 2022। She is the current chairman of which PSU, यानी किस पब्लिक सेक्टर यूनिट की ये वर्तमान में चेयरमैन है, यहाँ पे चेयरपर्सन है, तो steel authority of India limited की ये वर्तमान में चेयरपर्सन है। इसके बाद में आज की अंतिम स्लाइड पे अपन चलते हैं। केसी चक्रवर्ती जिनकी हाल ही के अंदर मृत्यु हो गई है। केसी चक्रवर्ती देखो यहाँ पे जो है वो किस जो है वो संस्था से जुड़े हुए थे, यहाँ पे आपको ये सवाल पूछा गया है। तो ये आरबीआई से जुड़े हुए व्यक्ति थे, जो आरबीआई के डिप्टी गवर्नर रहे हुए थे, जिनकी हाल ही के अंदर मृत्यु हो गई है। इसके बाद में आज का अंतिम सवाल है, डॉक्टर हर्षवर्धन के द्वारा जो है वो एड्रेस किया गया 2021 एनुअल समिट जो हुई नेट हेल्थ की, यहाँ पे थ्रू वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इस इवेंट का कौन सा जो है वो ये संस्करण था, ये आपको बताना है। तो इसका कौन सा संस्करण था, ये सातवां संस्करण यहाँ पे था। तो आज अपन ने देखा कि पिछले वीक के महत्वपूर्ण सवालों को अपन ने रिवाइज किया क्विज के माध्यम से, और लगभग सारे महत्वपूर्ण जो है वो करंट अफेयर आज के अपन ने इस वीडियो के अंदर समावेशित करने के प्रयास किए हैं। तो अपन इस वीडियो के अंदर बहुत अच्छे अच्छे कंटेंट्स लाने का प्रयास मैं लगातार करता हूं, लेकिन आप लोग मेरे मोटिवेशन को बरकरार रखने के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें, और इसके अंदर जो है जो भी आपको जो मैं बातें बता रहा हूं उससे अतिरिक्त आपको कोई भी सूचना देनी है तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर उन चीज़ों के बारे में लिखें, ताकि जो है हमारे चैनल से जुड़े हुए सभी व्यक्तियों तक वो सूचना या ज्ञान का जो है वो प्रसार वहाँ पे हो सके। कल अपनी मुलाकात फिर से जो है वो चार बजे होगी। आज थोड़ा सा लेट हो गया, लेकिन कल फिर सेम टाइम फोर ओ क्लॉक अपन मिलेंगे कुछ नए करंट अफेयर के साथ, कुछ नए सवालों के साथ। तब तक आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को समय देने के लिए, और आप यूं ही हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। हम जो है वो आपको क्वालिटी कंटेंट देने के लिए सदैव प्रतिबद्ध यहाँ पे रहेंगे।